है वेल्कम एवरेवन तो अभी हम खेल रहे चेलेंजर मोड दिपेश भाय के साथ में तो यह वाला मैच बहुत ही जबरदस होने वाले है पहले हमारी बेटिंग है तो चलो शुरू करते बल्ले बादी सबसे पहले सामने लेक्सपीन बोलर है तो ध्यान से खेलना होगा दो-दो-दो रन लेना भी बहुत जरूरी है तो इसलिए मैं यहां पर स्ट्रोक शौट्स खेल रहा अब अगला गेंद यहां पर भी में पाई सेम शौट्ट खेल के स्ट्रोक खेल के दो रन लेने वाला कोई मतलब टेंशन वाला काम नहीं करना है बस दो दो रन लेने हैं दीसरा गेंट इस बार मैंने सोचा भाई चलो पीछे मार देते क्योंकि फिल्डर यहां पे कहीं पे नहीं है तो इसलिए मैंने पीछे मारा और यहां पे दो रन फिर से तो अभी हम पहुंचे छे रन के अब तक ह कहां पे भी आ ही जाएंगे कोई टेंशन की बात है नहीं फिल्डर ने गुलाटी मार दी है तो आट रन जिरो विकट और का आखरी गेंट है बहुत ही बढ़िया गेंट तो पहले और में भाई कुछ खास रन नहीं बने अपने क्योंकि लेक स्पिनर का ओर था ना वैसे भी लेक स्पिनर के सामने कभी रिस्क नहीं लेना चीए तो यह कोवर में आठ रन जिरो विकट अब सामने सेंटनर के सामने हम किस तरह से खेल सकते अब पहले ही गेंट पे भाई 276 कहला सोचा की केरम होगा पर निकला है बाई दूसरा तो अब धुखतो यार धुखतो आउट ह होगा फुशल पेरेरा पहला विकट गया भाई सस्ते में अब यहां पर देखते नेक्स्ट क्या होता है अब इस वाले गेंट पे तो भाई वाइड जाएगा मेरे ख्याल से और हाँ भाई वाइड ही है नेक्स्ट बॉल यहां पर मैंने खेल दिया 3-0-8 काफी अच्छे तरीके से बल्ले पर आया है और यह जाएगा छक्का अब यह भी बहुत ही बहतरी शोट है पर इस बार सिर्फ और सिर्फ दो रन ही मिल पाएंगे एक ओर तीन गेन 17 रन एक विकेट चलो यहां पर एक ओर दंदार हीट और इस बार सिर्फ चोका है तो एक ओर चार गेन 21 रन एक विकेट अरे यार नोट टंकी कर दी विकेट जाएगा यहां पर एज लगाया रिजवान आउट एक ओर पांच गेन 21 रन दो विकेट अब जो नेक्स्ट बल्ले बाद है वो है डेविड वोर्नर देखते भाई यहां पर हम कैसे खेल सकते फिर से हम इस तरफ आ चुके 308 खेला है और चोका मिलेगा चलो अच्छा है बाई यह मिल गया चार रन मिलेंगे चलो यह बहतरिन शोट यहां पर तो यहां से हम 31 तक पहुंच आएंगे 31 रन दो विकेट देखते अब यह वाला गेंद चलो भाई यहां पर भी दो रन तो ले ही सकते है तो यहां पर 33 पर पहुंचेंगे हम 2 वर 2 गेंद तो रन रेट अब भी देखा जाए तो चैलेंजर म यहां पर मैंने खेला है 117 पर बल्ले पर नहीं आया तो गेंद जाएगा फिर से खाली 2 वर 4 गेंद 33 रन दो विकेट अब यहां पर बहुत ही बहतरिन तरीके से शोट खेला है 173 यहां पर भी दो रन मिलेंगे इस पर बाउंस थोड़ा हाई लग रहा था चलो अच्छा है अंपायर ने वर्निंग दे दी है अरे गेंद नीचे से सरक है बहुत वहतरिन गेंद बादी तीन ऊवर 35 रन दो विकेट जैन काफी अच्छे से गेंद बादी कर दी अब अगला और है साही नाफरीदी बीडियम फस्ट बोलर यह नहीं मीडियम फास्ट नहीं उप फास्ट बीडियम दो रन चार रन मिल गया बहुत बड़िया यहां पर अमपार ने वर्निंग दिया है यह बहुत रिन शोट है दो रन फिर से 43 रन दो विकेट एक स्टप पीछे अटके फिर से 363 खेला बहुत बहुत रिन शोट है चक्का जा सकता है अरे यार वोक लिया फिल्टर ले कि चलो तीन रं तो नहीं आएंगे अब दो रन आएंगे रन लीए नहीं था न आप भुक तो अब नहीं मिल गये ये तीन रन मिल गये अरे यार सीधा फिल्टर के हाथ में गया 46 पर मेरा थर्ड विकट गया डेविड वोर्नर होगा आउट तीन ओवर चार गेंद 46 रण तीन विकट सामने वांडेर मरवो नहीं वांडेर डसन है चलो यहां पर एक और चपका 52 पर पहुंचे हम तीन ओर पांच गें 52 रण तीन विकट यहां पर दो रण ओर आ सकते हैं तो 54 तक हम पहुंच आएंगे चार ओवर 54 रण तीन विकट देखते आखरी ओवर कौन लेके आता है के महराज बहुत बढ़िया देखते क्या होता है शुरुवाद में ही विकट चड़का दी फिफ्टी फोर पे चुर्था विकट जाएगा वांडेट डसन आउट है जीरो रण पर चार ओवर एक गेंद 54 रण चार विकट अब नेक्स्ट बल्लेबाद है भाई विंटन डिगबोक चलो यहां पर हम दो रण लेते हैं अच्छा है बाई एक दो एक दो रण लेना ज़रूरी है यहां पर फिर से दो रण लेंगे ताकि 58 तक पहुंच जाया है कम से कम 60 तो करना ही चीए ताकि श्ट्रोक शोट से ओपन जो जीदना पाए अब यहां पर दो रण का जुगाड हो ही जाएगा चलो 60 तक तो पहुंच गया है अब भी दो गेंदे बचिए देखते हैं इन दो गेंदों में हम क्या कर सकते हैं अब यहां पर लोफ्ट खेलेंगे एक बार दो रण लेने की कोशिश करते हैं हाँ दो रण आ जाएंगे बड़ी आसानी से चलो बड़ी है दो रण मिल गए चार ओर पांच गन 62 रण चार विकेट और यहां पर फिर से दो रण मिलेंगे काफ़ी अच्छा शूट था पर फिल्डर जो हो पहुंच चुका है यहां पर तो पांच ओर में हमने बनाए टोटल 64 अब यहां पर देखना यह है कि दिपेश भाई इस टारगेट को चेस कर सकते हैं नहीं तो चलो भाई लोग शुरू करते हैं अपनी गेंदवादी के साथ अब पहला ओर हम यहां पर देने वाले हैं एम रह्मान को देखते हैं कैसे ग घंद बढ़े दूसरा घंद यहां पर दो रण लेंगे अ कि बहुत अच्छे तरीके से खेला है अब देखते हैं यहां पर क्या होता है यहां पर तो भाई चूका जाएगा बहुत बढ़िया किसमत घृटर जो काफी दूर रह गया है अब यहां पे भाई दो रन ले ही लेंगे चार गेंदे आठ रन जीरो विकेट देखते हैं नेक्स्ट बोल चलो यह भी बहतरीन शोट यहां पे भी दो रन जाएगा पाँच गेंदों में दस रन पे है मतलब रन रेट के इसाब से चल रहे हैं चलो भाई फिर से दो रन ले लिए इन्होंने तो पहली ओर में इनको मिले बारा रन काफी अच्छा ओर इनके लिए भी अब नेक्स्ट ओर हम शम्शी से करेंगे देखते हैं शम्शी कितना अच्छा रहता है अपने लिए अब पहले ही गेम पे भाई दो रन जायेगा फिर से दो नहीं इस बार तीन जायेंगे नोटन की फिल्डर तीन रन देगा पंदरा पे पहुंचे नेक्स्ट बोल चलो यहाँ पे दो रन तो चायेगा ही जायेगा बड़ी आसानी से दो रन ले लिए 17 रन पे पहुंचे केच आया है अबे यार इस फिल्डर ने छोड़ दिया केच और भाई तीन रन यहाँ पे दे दिये इसने भाई बहुत ही खराब किस्मत तीन नहीं दो रन दिये पर किस्मत बहुत खराब यहाँ पे चोका जायेगा वो केच जो छुटा है ना वो बहुत भारी पढ़ने वाला है चलो यह गेंद खाली एक और पाँच गेंद 23 रन जिरो विकेट और का आखरी गेंद है और भाई थोड़ी गती बढ़ गई है और नो बोल जायेगा यहाँ पर इनको मिल जाएंगे 27 पर पहुचेंगे अब साथ में यहाँ पर फ्रीड भी जायेगा 27 रन चिरो विकेट अब देखते यह वाले गेंद पर क्या करते बहुत बढ़ी आशोर पाई यह ओर बहुत महेंगा पड़ गया 19 रन इस ओर में गये यहाँ पर चोका लगा चुके है अब मुश्किल होगा एक गेंपले बहुत मुश्किल होगा क्योंकि 31 रन इन्हों ने दो ही ओर में मार दिया अब चलो वोक्स को लाए हम पहला गेंद खाली दूसरा गेंद देखते कहां पे खेलते और भाई बहतरीन शोट यह जाएगा चिका बहुत ही जबर्द तो आएगा रोईद शर्मा आउट हुए 37 रन एक विकेट दो ओवर तीन गेंद बहुत जबर्दस खेल रहे थे रोईद शर्मा चलो यह तो भाई फिर से तीन रन जाएंगे यार यह गुलाटी फिल्डरों ने दिमाग कद्ध ही करके रखता है चलो वैसे बाउंटरी में तो ज़रूरी है भाई गुलाटी मारना पर फर्स्ट सरकल में जो गुलाटी आ लगती है ना फूपट की वह बहुत डेंजर है अब देखते हैं यहाँ पर क्या होता है चलो यह तो विकेट नहीं आएगा यह फोड़ा दूर रह रहा था इस वाले गेंट पर दो रण जाएंगे फिर से अब भी यह पहुंचेंगे 42 पर नेक्स्ट बॉल यहाँ पर बहुत ही बहतरीन शॉट खेला है एक रण के लिए 43 पर पहुंचेंगे चलो फाइनली किया चाहिए 43 पर सेकंड विकेट आएगे फखर जमन आउट तीन ओवर तीन गेंट 43 रण दो विकेट अब नेक्स्ट बल्लेबाद आ रहा है शुबमन गिल चलो यहाँ पर दो रण जाएंगे अरे भाई चलो अच्छा फिल्डर ने रोक लिया बहुत बढ़िया काम कराया पले ही तीन रण जाएंगे एक चक्का अपना भी रुका था एक इनका भी रुका और ये तो बहुत ही बैतरिन खेल दिया बल्ले के बीचो बीचो और 52 पे पहुँच गए भाई बहुत बढ़िया खेल रहा है चलो यहाँ पे एज लगाया पर दो रन तो इनको मिल जाएंगे तो 54 यह भाई चार ओवर में मार चुक है अब लास्ट ओवर बचा इनको चीए सिर्फ और सिर्फ ग्यारा रन पाई सिर्फ ग्यारा रन चीए इनको अब लास्ट ओवर है बोल्टे है आध में क्या लगता है 11 रन बचा पाएंगे ट्रेंट बोल्ट चलो बहुत बढ़िया गेन ऐसी ही गेंदबादी की जरुरत है यापर यह अच्छा शोट दो रन जाएगा अब है अब है 46 फे पहुंचे अब भी इनको नोरण जीए चार जीए यह बट्या सुट में यह भी इनको जीए साट Grace में की मैं एकअ noon चीके जह बहुत ही मुषकील हुए बहुत ही मुषकील चलो यहां पर बचए गेंदो में साथ जाएंगे यार तीन जाएंगे फाइए लास्ट बोल पर चोका मारना होगा इनको तो अब लास्ट बोल चार रंच यह इनको और मैंने सुचा क्यूं न यहां पर रिवर्स करें शायद बोड़ी पर यह तो वाइड ही चला गया यार अब यह तो गया वाइड अब यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता अब लास्ट ओर मेने वाइड योकर डाला और बच गया भाई काम हो गया आपना चलो तो यहाँ पर फाइनली हम सिर्फ दो रन से मेच जीते हैं बहुत ही बड़िया मेच हुआ जबरदस मेच हुआ अगर मेच गया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना थेंक्स रोचेंग टेक केर बाई